नमस्कार, आप देख रहे हैं halla Bol, आपके साथ मैं हूं अंजना ओम कश्यप। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अमेरिका के दौरे पर जा रहे हैं। ये स्टेट विजिट है जिसमें स्टेट डिनर भी उनके लिए होस्ट किया जा रहा है। लेकिन इसी के साथ जिस बात पर पूरे विश्व की चर्चा है, जिस बात पर पूरे विश्व की नजर है, वो ये कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दूसरी बार अमेरिकी कांग्रेस को संबोधित करने वाले हैं। इसके पहले पांच भारतीय प्रधानमंत्री अमेरिकी कांग्रेस को संबोधित कर चुके हैं, लेकिन छठे प्रधानमंत्री भी नरेंद्र मोदी रहे और सातवें भी वही होंगे, क्योंकि दूसरी बार अमेरिकी कांग्रेस को संबोधित करने वाले वो भारत के पहले प्रधानमंत्री बन रहे हैं। इसी के साथ क्या ये माना जाए कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अंतर्राष्ट्रीय मंच पर लोकप्रियता की ही वजह से ऐसा हो रहा है, और इसी के साथ ये भी कि भारत की ताकत और भारत के बिना अंतर्राष्ट्रीय रिश्तों को अब उसकी कल्पना भी कर पाना मुश्किल है।
अमेरिका में भारत माता की जय के नारे लग रहे हैं। वहां रह रहे भारतीय मूल के लोगों की बेकरारी बढ़ रही है। हर किसी को पीएम मोदी का इंतजार है। हर किसी को उस नेता का इंतजार है जिसका कद दुनिया के सबसे ताकतवर देश की नजरों में भी काफी बड़ा हो चुका है। बच्चे हों या बुजुर्ग, महिलाएं हों या पुरुष, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के अमेरिकी दौरे से पहले सबका जोश हाई है। अमेरिका की राजधानी वॉशिंगटन डीसी में पीएम मोदी के स्वागत के लिए भारतीय समुदाय के लोग तैयारियों में जुटे हुए हैं।
Modi ji, thank you, thank you, thank you so much from all our heart that you are here in USA.
जब मोदी जी आते हैं, जब उनको, जब देश की प्रेजेंस यहाँ पे फील होती है, तो बहुत गर्व लगता है कि मेरा देश के मैं हिस्सा हूँ।
ये प्रधानमंत्री मोदी की लोकप्रियता ही है जो उनके वहां पहुंचने से पहले ही अमेरिका के 20 शहरों से 7000 से ज्यादा लोगों ने पीएम मोदी के दौरे से पहले वॉशिंगटन में यूनिटी मार्च निकाला। दुनिया में बढ़ती पीएम मोदी की लोकप्रियता का आलम यह है कि वो एकमात्र ऐसे भारतीय प्रधानमंत्री बनेंगे जिन्हें दो बार अमेरिकी संसद को संबोधित करने का मौका मिलेगा। पीएम मोदी की लोकप्रियता का आलम यह है कि वो दो बार अमेरिकी संसद को संबोधित करने के बाद दुनिया के उन गिने चुने नेताओं में शुमार हो जाएंगे जिन्होंने दो या उससे ज्यादा बार अमेरिकी संसद को संबोधित किया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की लोकप्रियता ऐसी है कि इस बार वो अमेरिका के स्टेट गेस्ट हैं, यानी अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन के मेहमान।
Uh, those would be the broad uh, outline contours of Honorable Prime Minister's visit to the US in terms of the program, the context in which the visit is taking place, key elements uh, not just of the relationship but also uh, which will uh, uh, feature prominently during the Prime Minister's visit.
प्रधानमंत्री मोदी अब तक छह बार अमेरिका का दौरा कर चुके हैं और अब सातवीं बार जा रहे हैं, लेकिन ये पहली बार होगा जब उन्हें राजकीय गेस्ट का सम्मान मिलेगा। उन्हें 21 तोपों की सलामी दी जाएगी और अमेरिकी राष्ट्रपति पीएम मोदी के सम्मान में डिनर की मेजबानी करेंगे।
सेरेमोनियल पार्ट में काफी इंपॉर्टेंट सब एरियाज होंगे, जैसे उनको व्हाइट हाउस में पूरों तोपों के साथ सलामी से एक परेड होगी।
अमेरिकी राष्ट्रपति और पीएम मोदी के बेहतर रिश्तों के सबूत कई बार मिले, लेकिन हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री की लोकप्रियता का सबूत उस दिन मिला जब क्वाड की बैठक में जो बाइडन ने कहा कि उन्हें पीएम मोदी का ऑटोग्राफ चाहिए।
अभी जो जिस जिस परिप्रेक्ष्य से दुनिया भारत को देख रही है, वो इसका कारण है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का नेतृत्व।
ये प्रधानमंत्री मोदी की लोकप्रियता का ही नतीजा है कि योग भी दुनिया में लगातार लोकप्रिय हो रहा है। 21 जून को पीएम मोदी अमेरिका में होंगे और संयुक्त राष्ट्र के प्रांगण में योग कर रहे होंगे। आज तक ब्यूरो।
आज इसी पर चर्चा करेंगे। तालियों के साथ आप सभी का बहुत बहुत स्वागत। यहाँ पर मौजूद जनता जो आज सवालों की बौछार करने वाली है, अजय आलोक जी हमारे साथ जुड़ रहे हैं, तालियों के साथ स्वागत कीजिए। भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता Alok Sharma जी, प्रवक्ता कांग्रेस पार्टी के, तालियों के साथ स्वागत कीजिए। घनश्याम तिवारी जी, प्रवक्ता समाजवादी पार्टी के जुड़ गए, तालियों के साथ स्वागत कीजिए। दो खास मेहमान हमारे साथ जुड़ रहे हैं, संजय कुलकर्णी साहब जो कि फॉर्मर चीफ ऑफ स्टाफ है 14 corps and DG infantry Indian army के, और रोबिंद्र सचदेवा साहब जो कि को फाउंडर एंड डायरेक्टर हैं इंडिया अफेयर्स यूएसआईएन पीएससी के। अजय आलोक जी, पाँच पीएम ऐसे पहले भी हो चुके हैं जिन्होंने अमेरिकी कांग्रेस को संबोधित किया है। ये सच है कि प्रधानमंत्री दूसरी बार संबोधित कर रहे हैं, लेकिन लोकप्रियता के पैमाने पर फिर वैसे ही अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर कई जगह पर टिप्पणियाँ भी पीएम पर होती हैं, तो सिर्फ लोकप्रियता का पैमाना और बढ़ती लोकप्रियता का ग्राफ इसे कैसे माना जा सकता है पीएम मोदी के लिए?
ये तो बेहतर होता कि आप अमेरिकन से पूछते कि उन्हें क्यों लगता है कि प्रधानमंत्री जी उन्हें दो बार संबोधित करें, लेकिन मुझे लगता है यहाँ बैठे हर भारतीय को गर्व होगा कि हमारे प्रधानमंत्री, भारत के प्रधानमंत्री अमेरिकन संसद को संबोधित करेंगे। पहले भी हमारे जितने प्रधानमंत्रियों ने संबोधित किया है, हम सबको उन पे गर्व है, क्योंकि जब देश का प्रधानमंत्री जाता है तो वो किसी पार्टी का प्रधानमंत्री नहीं होता है, वो देश को रिप्रेजेंट कर रहा है। और आज भारत के लिए गर्व की बात है। आप देखिए, अमेरिका से हमारे सामरिक रिश्तों में कितना बदलाव आया है पिछले दस वर्षों में, ये प्रमाण देता है। न्यूक्लियर डील हुई 2009 में, कांग्रेस की सरकार थी, हमने विरोध किया था, लेकिन उसके बावजूद न्यूक्लियर डील पे हम आगे बढ़े। आज वो डील बढ़ते बढ़ते तमाम राष्ट्रपति के बदलने के बाद भी, चाहे वो डेमोक्रेट हो चाहे वो रिपब्लिकन हो, एक भारत अमेरिका के संबंधों में जो मजबूती और गर्मजोशी दिखी है, वो कहीं ना कहीं प्रधानमंत्री जी के विजन को साकार करता है, जिसके बारे में 2014 में कहा गया था कांग्रेस के विदेश मंत्री और पूर्व सचिवों के द्वारा और सो कॉल्ड इंटेलेक्चुअल जायंट्स के द्वारा कि मोदी को विदेश नीति कहाँ समझ में आएगी, उसके तो पूछना पड़ेगा ना, हम लोग से मिलना ही पड़ेगा, विदेश नीति कहाँ समझ में आएगी। और आज विदेश नीति वो हो गई है कि न सिर्फ अमेरिका बल्कि जी सेवन, जी ट्वेंटी हर देश हमारे यहाँ सम्मेलन करना चाहता है, हमसे संबंध मजबूत करना चाहता है। ये कहीं ना कहीं भारत की बढ़ती हुई अंतर्राष्ट्रीय पकड़ और भारत की मजबूती का द्योतक है और इसके लिए हर भारतीय को गर्व होता है।
आलोक जी, आप लोग हमेशा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की इस बात को लेकर क्रिटिसिज्म करते थे कि उन्होंने ट्रंप और ट्रंप, नमस्ते ट्रंप, ये वो करके ट्रंप पर बहुत ज्यादा फोकस किया, लेकिन अब डेमोक्रेट्स हो या रिपब्लिकन्स, वो सभी चाहते हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उन्हें संबोधित करें। क्या ये उनकी लोकप्रियता पर मुहर नहीं है अंतर्राष्ट्रीय मंच पर?
देखिए, वो देश के प्रधानमंत्री हैं और देश के प्रधानमंत्री होने के नाते वो जा रहे हैं। यही अमेरिका था जब वो देश के एक राज्य के मुख्यमंत्री थे तो कई वर्षों तक वीजा नहीं दिया था। तो क्या जब लोकप्रियता कहां पर चली गई थी? देश में तो बीजेपी में तो तब भी लोकप्रिय थे। वही अमेरिका था जिसने एच वन बी वीजा में सबसे ज्यादा अगर कटौती की तो पिछले पांच साल में की। ये वही अमेरिका है जिसने दो साल से ज्यादा हमारे देश में हमारा सबसे बड़ा लोकतंत्र एम्बेसडर नहीं दिया। ये वही अमेरिका है जिसने मैक्सिमम समय तक पिछले नौ दस वर्षों में जिस तरह से जियोपॉलिटिकली हमारी मदद होनी चाहिए थी वैसे नहीं, हमारे पूरे दबाव के बाद भी पाकिस्तान की मदद की गई। ये वही अमेरिका है जिसने तमाम प्रधानमंत्रियों को अपने यहां पर स्थान दिया है। हमारे देश के प्रधानमंत्री हैं, वो जा रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, हमें भी गर्व है। लेकिन ये वही प्रधानमंत्री हैं जिनके काल काल में वीजा की डेट्स सबसे ज्यादा अगर रही लंबी दो दो साल लग गए। जिस तरह की न्यूक्लियर डील की बात कर रहे हैं, मोदी साहब को नौ वर्ष हो गए, एक संधि ये सारे बच्चे बैठे हैं, कोई इस तरह की एक संधि बताएं जो अमेरिका के साथ हुई हो जिसके ऊपर हम आज गर्व से कह सकें कि देश ने ऐसा किया। वन टू थ्री न्यूक्लियर डील जो थी वो पहली अमेरिका की न्यूक्लियर डील थी जो बायलेटरल थी, जिसको हम भी तोड़ सकते हैं। अब बीजेपी आज कह रही है कि वो हम आज कंटिन्यू कर रहे हैं, आपको तो जवाब ये देना चाहिए आपने विरोध किस बात का किया था जिसको आज आप कंटिन्यू कर रहे हैं। भारत की ताकत, भारत की ताकत, भारत, भारत की ताकत पहले भी रही है और भारत में बहुत लोकप्रिय प्रधानमंत्री रहे। भारत की ताकत आज इसलिए भी है कि अमेरिका को विश्व का सबसे पॉपुलेटेड देश भारत मिला है। चाइना से ज्यादा पॉपुलेशन हो गई है छह महीने पहले हमारी। और अमेरिका एक व्यापारिक देश है, अमेरिका व्यापार करता है, चाहे अफगानिस्तान हो, चाहे भारत हो, चाहे चीन हो। अमेरिका में जिस तरह का पॉलिटिकल माहौल भी है वो भी उसमें सबसे पहले वो अपने व्यापार को रखता है। बायलेटरल डील अगर किसी ने कराई तो कांग्रेस के समय पे की। जब तक जहां तक की बात है, मेरे मित्र ने कहा कि विदेश नीति की बात, विदेश नीति का बट्टा बैठाने वाला सबसे अगर कोई पहला रिजीम रहा तो मोदी साहब का शासनकाल रहा।
सबसे ज्यादा भट्टा बैठाया गया। पहले प्रधानमंत्री हैं जिन्होंने चीन को क्लीन चिट दी, पहले प्रधानमंत्री हैं जिनके शासनकाल में नेपाल भी हमसे दूर हो गया, पहले प्रधानमंत्री हैं कि सारे पड़ोसी नाराज हैं, पहले प्रधानमंत्री हैं कि हमारी विदेश नीति को छोड़कर दूसरों के देश में जाकर वहां पर उनकी राजनीति में हस्तक्षेप करते हैं। और उसके बाद फिर जो बाइडेन जब अपना इलेक्शन का मैनिफेस्टो लेकर आते हैं तो ढाई पेज हिंदुस्तान के अगेंस्ट लिखते हैं, जम्मू कश्मीर के ऊपर पूरा चैप्टर हिंदुस्तान के अगेंस्ट लिखते हैं, क्योंकि आप नमस्ते ट्रंप करते हैं, क्योंकि आपको वहां कुछ गुजरातियों की वोट देनी है और गुजरात आपको जीतना है। विदेश नीति आपने अडानी नीति बना दी। पहले देश के प्रधानमंत्री ने जो व्यापारी को साथ में बैठाकर ठेके दिलवाते हैं, कोई प्रधानमंत्री ऐसा नहीं रहा। छोटे छोटे देशों को दबाकर आप दूसरे व्यक्ति को बिजली के ठेके दिलवाते हैं, श्रीलंका से बांग्लादेश से। यह विदेश नीति है आपकी।
ठीक है, अजय आलोक जी जवाब।
कभी भी रशिया और पाकिस्तान ने ज्वाइंट एक्सरसाइज मिलिट्री की नहीं की, पहली बार मोदी जी के शासनकाल में हुआ कि जो हमारे एक बहुत अच्छे दोस्त थे और एक सबसे बड़ा जो दुश्मन देश था, वो दोनों मिल गए और मोदी जी क्लीन चिट देते रह गए।
हाँ ठीक है, जवाब दीजिए अजय आलोक जी। गले मिलने और स्टेट डिनर से नहीं होगा, कौन सी ऐसी संधि जिससे भारत को, भारतीयों को फायदा होगा?
कुंठा और निराशा से भरे मन से जब भी आप वक्तव्य देंगे तो ऐसे ही ऐसे फुलझड़ी और अच्छे अच्छे शब्द निकलेंगे। हमारे प्रधानमंत्री जा रहे हैं, दस साल में हम कहां से कहां बदले उसका एक, एक उदाहरण देता हूं आपको। नरसिम्हा राव की एक किताब थी, उन्होंने अपने जीवन में किताब लिखा, उसमें एक लाइन लिखा था, अब मुझे किसी का डर नहीं है क्योंकि जॉर्ज बुश मेरे पीछे खड़ा है। ये नरसिम्हा राव के लाइन है, मेरे लाइन नहीं है। कांग्रेस के प्रधानमंत्री थे। ये थी विदेश नीति उस समय की, और आज की विदेश नीति है कि ना हम आंख झुका के बात करते हैं, ना आंख उठा के बात करते हैं, हम आंख मिला के बात करते हैं। और आज हमारे शर्तों पर, हमारे शर्तों पर, हिंदुस्तान की शर्तों पर सारे देश एग्रीमेंट करते हैं। ये कहते हैं नेपाल से संबंध खराब हो गए। अभी दस दिन पहले नेपाल के प्रधानमंत्री ने क्या कहा इसी हिंदुस्तान में आके कि आज नेपाल और भारत के जो संबंध बने हैं उनकी सबसे बड़ी वजह है कोई तो मोदी जी हैं। और आज नेपाल अपने संबंध मजबूत करना चाहता है। ट्रेन चल रही है नेपाल से भारत की, जिसका उद्घाटन हुआ है, कहते हैं नेपाल से संबंध खराब हो गए। बांग्लादेश को हम बिजली दे रहे हैं, पड़ोसियों से हमारे संबंध खराब होंगे तो हम बिजली बांटेंगे। आज की तारीख में विदेश नीति में जितनी मोदी जी की पकड़ है, अगर उतनी पकड़, उसका दस प्रतिशत भी पकड़ कांग्रेसियों को होती तो देश का नक्शा कब कब बदल गया होता।
छोटा सा उत्तर दूंगा।
उसके बाद घनश्याम जी, ठीक है, छोटा सा, हाँ।
उन्नीस सौ इकहत्तर, उन्नीस सौ इकहत्तर के युद्ध में अमेरिका का बेड़ा खड़ा हुआ था यहां पर, और इंदिरा गांधी जी की कूटनीति थी। आप कह रहे हैं कि आज हमारी सुन रहे हैं, हमने तो उनकी आंखों में आंखें डालकर पाकिस्तान के दो टुकड़े किए। आप कहते हैं कि अमेरिका की विदेश नीति पहले ऐसी थी, पहले सुनता नहीं था कोई, कोई सुनता नहीं था तो हम सुनाते थे। अब मैं केवल ये पूछना चाहता हूं कि आप चाइना की बात करते हैं, तमाम देशों की बात करते हैं, आप केवल और केवल विदेश नीति को भी अपने प्रचार का माध्यम बनाते हैं। आप दूसरे देशों में जाकर कहते हैं कि हिंदुस्तान में 2014 से पहले कोई जन्म लेता था, ये विदेश में जाकर कहते हैं आप, तो उसको शर्म आती थी। यह विदेश नीति है आपकी। आप विदेश में जाते हैं, हूटिंग कराते हैं अपनी। किसी देश के प्रधानमंत्री को हूटिंग कराते हुए हिंदुस्तान में देखा है आपने कि अपने ही देश के लोगों को इकट्ठा करो और जय जयकार कराओ?
ऐसा है,
टेलीप्रॉम्प्टर के माध्यम से आप पढ़ते हैं। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री ने 9 साल में विदेश की भूमि पर नहीं की। हर प्रधानमंत्री जाता था, प्रेस कॉन्फ्रेंस करता था, हिंदुस्तान के मीडिया को साथ लेकर जाता था। यहां 4 पत्रकार चुन रखे, उनसे धीरे धीरे बात होकर खत्म हो जाती है बात। प्रेस कॉन्फ्रेंस जो प्रधानमंत्री विदेश की भूमि पर जाकर नहीं कर सकता, उससे असफल विदेश नीति किसी प्रधानमंत्री की नहीं होती।
ठीक है, एक साथ घनश्याम जी भी बोले जल्दी।
एक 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 बस जवाब दे दूं।
हम्म,
ये चीन चीन बार बार कह रहे हैं कि चीन को हमने क्लीन चिट दे दी। गलवान युद्ध में सबसे ज्यादा हमारे 20 भारतीय सैनिक जवान जब शहीद हुए थे तब इनके वक्तव्य क्या थे? उस वक्त कोई आदमी शायद यहां चीनी राजदूत के साथ डिनर कर रहा था, चाउमीन खा रहा था। वो सही नीति है कि हमारे देश के जवानों ने जब चाइना को मारा उस वक्त ये कहते थे कि चाइना ने हमारी जमीन हथिया ली।
कोई आदमी कौन?
इनके नेता माननीय राहुल गांधी चाउमीन खा रहे थे ना राजदूत के साथ।
मुझे लगा नाम नहीं ले रहे आप।
मैं कहना चाहूंगा कि विदेश नीति किसी एक व्यक्ति से चलती है, सरकार से चलती है।
अब नाम ये खुद ही लेंगे। अब हमारी सुनिए, अब एक मिनट बीच में मत बोलिए, मैं आपके बीच में नहीं बोल रहा था।
नहीं नहीं, सरकार की विदेश नीति और किसी एक व्यक्ति की नहीं होती।
अब सरकार की नीति यही है, सरकार की नीति, एक मिनट, सरकार की नीति बड़ी स्पष्ट है। सरकार की नीति है कि हिंदुस्तान को प्रथम रखना है, परिवार को प्रथम नहीं रखना है। आपकी दिक्कत यह है कि आपको एक ऐसे व्यक्ति से दिक्कत है जो देश को आगे बढ़ा रहा है, जिसको देश का समर्थन प्राप्त है।
अरे भाई बताइए ना कैसे बढ़ रहा है, बताइए तो सही कैसे बढ़ रहा है।
आप ये बताइए ना, आप ये बताइए, आज आज हमारे साथ आम आर्मी के एक्सपर्ट्स लोग बैठे हुए हैं, मैं इनसे पूछना चाहूंगा, क्या अमेरिका ने आज तक किसी भी हथियार को नाटो देशों के अलावा किसी को दिया है? पहली बार हमको ड्रोन दे रहा है, पहली बार हमें अत्याधुनिक टेक्नोलॉजी दे रहा है। क्यों? इसे क्योंकि उसको भी इच्छा है कि भारत से संबंध मजबूत हो और भारत से बराबरी का संबंध मजबूत हो, जो भारत के हित में है। लेकिन आपको दिक्कत यह है कि मोदी के विरोध में आप भारत के हितों को भी अनदेखा कर देते हैं।
ये ये ये
क्या ये सच है?
ये समस्या है।
क्या ये सच है?
विक्टिम ये विक्टिम कार्ड खेलना बंद कर दीजिए।
बीजेपी का आरोप, बीजेपी का ये आरोप सही है?
वो हिंदुस्तान को एक मार्केट समझ रहा है और आप अपने आप को मार्केट बनाकर उसके सामने रख रहे हैं, उसमें गौरवान्वित हैं आप।
जी घनश्याम जी, घनश्याम जी, क्या विदेश नीति पर विपक्ष और सरकार को एक बोली बोलनी चाहिए?
नमस्कार अंजना जी, आपको, दर्शकों को और आ, हमारे को पैनलिस्ट को भी। आज से तीन साल पहले गलवान में सेना के 20 जवान शहीद हुए थे। उसके 24 घंटे तक समूची मोदी सरकार सुन्न सन्नाटा था। उससे दो हफ्ते पहले देश के रक्षा मंत्री वीडियो से वर्चुअल कैंपेन कर रहे थे। कहां कर रहे थे? जम्मू में कर रहे थे। और उससे आठ साल, सात साल लगातार प्रधानमंत्री जी चीन के प्रीमियर से 18 बार मिल चुके थे। हर ऐसी मुलाकात पर उन्हें दुनिया का सबसे महान नेता घोषित किया जा सकता, किया जाता था। और उसके बाद इन तीन साल में चीन के साथ व्यापार हुआ 100 बिलियन डॉलर का।
सबसे जितने पिछले दस प्रधानमंत्री मिला लीजिए, जितना व्यापार उन्होंने चीन को नहीं दिया, अकेले इनकी सरकार ने दिया। अब बात आती है कि प्रधानमंत्री जी विदेश जा रहे हैं, हमारी शुभकामनाएं हैं उनके साथ। मैं सोचता हूं, जो आपने सवाल पूछा कि प्रधानमंत्री जी विदेश जाकर के क्या कहेंगे, लोग कहते हैं कि विपक्ष कंट्रीब्यूट नहीं करता, तो मैं मुझे लगा कि मैं टेलीप्रॉम्प्टर तो है नहीं मेरे पास, तो मैं मोबाइल पे ही कुछ कह के लिख के आया था कि क्या कहेंगे। मुझे लगता है कुछ इस तरीके से कहेंगे, आपने मुझे संसद में भाषण देने का अवसर दिया है, जानता हूं कि आपके यहाँ संसद नहीं कांग्रेस है, पर मैं दस साल से तो कांग्रेस मुक्त भारत बना रहा हूं, इसीलिए संसद ही कहूंगा। मित्रों, जब मैं पहली बार भारत की संसद में गया, मैंने माथा टेका, उसकी महिमा को देखकर रो दिया, बहुत लोगों ने उसकी ता, तारीफ भी की। आज हाल ये है कि चलती हुई सरकार में प्रचंड बहुमत के साथ मैंने अपने ही संसद पर ताला लगा दिया है। एक नए संसद भवन का निर्माण किया है जिसका सारे विपक्ष ने, सारे संसद, सारे विपक्ष में आपके बीच में नहीं बोला था, आपके
संसद का बहिष्कार करने वाले कह रहे हैं संसद को ताला लगा दिया,
बीच
बीच
मतलब ये टाइम बर्बादी
में बीच में
में नहीं बोल रहा था,
है ना।
बीच में
आपके बीच में नहीं बोला था। एक नए संसद भवन का निर्माण किया है। मेरे मेरा जो व्यक्तित्व है वो अद्भुत है। मैंने एक जगह कहा कि देश के 600 करोड़ लोगों ने मुझे वोट दिया। मेरे पार्टी के सभी प्रवक्ता और मंत्री कहते हैं कि देश के 44 करोड़ लोगों को मुद्रा लोन मिला। आज की भारतीय जनता पार्टी का ट्वीट है कि 220 करोड़ लोगों को वैक्सीन दिया गया। ये अद्भुत इसलिए है कि हमारे देश में तो केवल 26 करोड़ परिवार हैं, तो ये 600 करोड़ लोग कहां से आए? तो इस तरीके से झूठ के पुलिंदे पर मैंने बड़ी बड़ी बातें कही हैं, जिसकी बुनियाद पर मैं देश को आगे लेके जाना चाहता हूं। और इस संसद से मेरा एक और निवेदन है, मेरे एक मित्र हैं, यूं तो बहुत अजीज रहते हैं मेरे साथ, अक्सर आया जाया करते थे जहाज में, आज नहीं आए। उन्होंने कहा है कि आप संसद के पास जाएंगे तो एक हिंडनबर्ग है, उसे भी लेते आइएगा, क्योंकि उसकी रिपोर्ट को दबाने की हमने पूरी कोशिश की। अगर वो हिंडनबर्ग इंडिया में होता तो हम सीबीई, ईडी, सीबीआई, ईडी लेकर के उसको ले आते हैं यहां पर, लेकिन आपके पास तो एफबीआई है, उसको ले आइए। इस तरह की बातें जब प्रधानमंत्री कहेंगे तब देश में देश में जो असली हालचाल है, जो उनके नेतृत्व का असली सूत्र है, वो देश के, के सामने आएगा, दुनिया के सामने आएगा। वरना भारतीय जनता पार्टी कुछ भी कह सकती है। यहां पे लगभग 200 लोग हैं, ये कहते हैं 44 करोड़ लोगों को इन्होंने मुद्रा लोन दिया है। हाथ खड़ा कीजिए, यहां पे आप किसी को भी जानते हैं जिसको मुद्रा लोन मिला हो, हाथ खड़ा कीजिए। कहते हैं एक परिवार में दो लोगों को दिया है। आप एक परिवार घूम के बता दीजिए जिसको दो लोगों को दिया है। तो झूठ के पुलिंदे पे देश की ना विदेश नीति बनती है, ना देश नीति बनती है।
ये सब पीएम वहां बोलेंगे कांग्रेस के सामने, अमेरिकी कांग्रेस के सामने।
कुछ भी बोल सकते हैं, जो टेलीप्रॉम्प्टर जो टेली टेलीप्रॉम्प्टर में लिखा रहेगा वही बोलेंगे।
आप पीएम के मोड में आ गए थे इसलिए मैं आप इसका जवाब दीजिएगा, बाद में दीजिएगा। कुलकर्णी साहब, आपको क्या लगता है, क्या विपक्ष का क्रिटिसिज्म सही है? क्या भारत अभी भी अपने अंदरूनी परेशानियों से इतना त्रस्त है कि वहां विदेश में जाकर जो ग्लोरी, मोमेंट्स ऑफ ग्लोरी हम कह रहे हैं, उस पर उसकी साया रहेगी?
ऐसे है कि मैं तो पॉलिटिशियन नहीं हूँ, ना ही मैं डिप्लोमेट हूँ, एक मिलिट्री पर्सनल होने के नाते मैं कह सकता हूँ ये जो विजिट है, क्योंकि हम लोग हर हमेशा कहते हैं इंडिया फर्स्ट, नेशन फर्स्ट, उसको मद्देनजर हमारी जो नीति है कोई एंटी चाइना नहीं है, प्रो यूएसए नहीं है, प्रो रशिया नहीं है, हमारी है इंडिया फर्स्ट। और उस इंडिया फर्स्ट के सिद्धांत को मद्देनजर रखते हुए मुझे लगता है जिस प्रकार से प्रधानमंत्री अब यूनाइटेड स्टेट्स जाएंगे और जिस प्रकार से उनका स्वागत होगा, उसके अलावा जिस प्रकार से नॉर्मल अपने मिलिट्री टेक्नोलॉजीज जो आती हैं, ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजीज होते हैं, क्योंकि हमें मालूम है कि कौन हमारा दुश्मन है, चीन हमारा दुश्मन है, इसमें कोई शक नहीं है। हम
एक सवाल मैं इसमें जोड़ना चाह रही हूं, क्या अमेरिका की तरफ से जो बाइडन जब इतना ज्यादा एक तरह से महत्व दे रहे हैं पीएम के इस दौरे को, तो उसकी सबसे बड़ी वजह चीन है? चीन के खिलाफ उनकी जो नीति है, सोच है, उसकी वजह से ये मिल रहा है हमें सम्मान,
ये नहीं, चीन एक है, इसमें इस, इसमें कोई शक नहीं।
और चीन के पेट में दर्द होगा इससे।
भारत का दुश्मन कौन है? चीन है। 1500 किलोमीटर लंबा जो हमारा बॉर्डर है उसमें 3000 किलोमीटर, साढ़े तीन हजार किलोमीटर तो हमारी एलएसी है जो चीन के साथ है। अगर हमारा लैंडलाइन फ्रंटियर इतना है, हमारा जो पेनिनसुला है, जो कोस्ट लाइन है, वो तकरीबन साढ़े सात हजार किलोमीटर लंबा है, तो उसके मद्देनजर और जिस प्रकार से हम लोग चीन को देख रहे हैं, 2020 से हमने चीन से समझौते किए, 1993 में, 96 में, 2002 और 2013 तक समझौते करता है। चीन ने क्या किया? जो इस प्रकार से गलवान में उसने जो कार्रवाई की वो शोभा देता है क्या? जिस देश के साथ हम लोग अच्छे संबंध चाहते थे उसी देश ने हमारे पीठ पीछे छुरा। आज जब हमारे चीन के साथ संबंध बहुत खराब हैं, जो है अमेरिका के साथ अच्छे हो रहे हैं, जिसके कारण क्या होता है, जिसे बोलते हैं वो जो डेटरेंस जो पैदा करने की काबिलियत आती है, चाहे वो ड्रोन्स के द्वारा member of the nuclear supply group हो, क्यों चीन अब भारत के साथ थोड़ा खतरा, भारत की क्षमता बढ़ रही है, भारत एक तरीके से आत्मनिर्भर हो रहा है, टेक्नोलॉजी से बोलते हैं, वो टेक्नोलॉजी कौन दे सकता है? अपने को कोई नहीं देगा। चाहे वो प्रेडेटर ड्रोन्स हैं, ड्रोन्स के द्वारा क्या वो बोलते हैं ना, it is forearm, you will be forewarned, there is no, no denying the fact. और ये तब बताएंगे कि चीन क्या कर रहा है या एलएसी के ऊपर क्या होने वाला है।
ठीक है, प्रेडेटर ड्रोन सफलता है। मिस्टर सचदेवा, आपसे मेरा सवाल है, ये भारत का सम्मान है या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की लोकप्रियता की धमक है जिसकी वजह से ये हो रहा है?
ऑनेस्टली मैं कहूंगा ये आधा आधा है। देखिए, भारत की अचीवमेंट ना होती तो मोदी जी जाकर कहीं अपना झंडा गाड़ भी नहीं सकते। अगर हम मानो 100 मिलियन का देश होता, हमारे देश की इकोनॉमी नहीं तो हम छोटा देश होता, कोई देश आपकी इज्जत नहीं करता, राइट? आज हमारा देश ग्रो हो रहा है, मोमेंटम में है, उसकी इज्जत है उसके ऊपर। यस, मोदी जी का कैरिस्मा, मार्केटिंग स्टाइल, जो भी आप कहिए, क्रिएटिविटी, उसका भी बहुत आयल से क्रेडिट जाता है। तो इन दोनों चीजों का मिला जुला असर है, डंके की चोट पे जो प्राइम मिनिस्टर कहते हैं। बट स्टेपिंग बैक, अभी जो बात हो रही है, देखिए दुनिया में इस समय जो चल रहा है, ये बेसिकली एक जंग चल रही है चाइना और अमेरिका के बीच में। अमेरिका नंबर वन एम्पायर है। अमेरिका कहता है मैं अब चाइना जो कि नंबर टू है उसे वन नहीं बनने दूंगा। चाइना कहता है रोक सको तो रोक लो। तो अभी जो भारत के साथ चल रहा है, डेफिनेटली हमारे अपने इंटरेस्ट है अमेरिका के साथ, राइट? बट अमेरिका क्यों कर रहा है जो आप कह रही है ना, अमेरिका क्यों हमें इतना इज्जत दे रहा है इस समय? बहुत अच्छे अच्छे शब्द कह रहे हैं आजकल।
हाँ, कभी मिस्टर कर्बी कहते हैं कि जीवंत लोकतंत्र है जॉन कर्बी, कभी वो एरिक साहब जो एम्बेसडर हैं वो डोभाल साहब को कह रहे हैं कि he is an international treasure, अंतर्राष्ट्रीय खजाना है एनएसए अजीत डोभाल।
यस, एग्जैक्टली। ऐसे ऐसे शब्द, ऐसे शब्द सीनियर डिप्लोमेट ऐसे इस्तेमाल नहीं करते, तो एक एक कॉमा को सोच समझ के बोलते हैं, तो कोई तो कारण है जो अमेरिका कर रहा है।
क्यों
बेसिक कारण क्या है इसमें?
ये सब आपको लग रहा है एक दिशा में बढ़ रहा है? अगर एरिक गारसेटी जो यूएस एम्बेसडर टू इंडिया है वो अजीत डोभाल की प्रशंसा ऐसे कर रहे हैं तो ये भी, ये भी इसके पीछे भी एक वजह है।
ओ यस, ओ एब्स, ओ टोटली कोई एम्बेसडर वो भी अमेरिका का ऐसे कोई लूज शब्द नहीं बोलते। ओके, हर चीज प्लान्ड होती है। पॉइंट इज अमेरिका को इस समय भारत की जरूरत है, चाहे हमें भी बहुत जरूरत है, अमेरिका को जरूरत है। एक बहुत की प्रॉब्लम आ गई अमेरिका को इस समय, जो दुनिया में जंग चल रही है ना सारी, अमेरिका के अपने वेपन का स्टॉक कम होता जा रहा है। वो यूक्रेन को भेजे जा रहे हैं, नेटो कंट्रीज के पास भी जो वेपन्स म्यूनिशंस थी वो दिए जा रहे हैं, कम होती जा रही है अमेरिका के पास, राइट।
हाँ।
उसके अलावा आने वाले वक्त में ताइवान को सामान भेज रहे हैं, और आने वाले पांच छह साल में अमेरिका चाइना या चाइना ताइवान का एक बहुत बड़ी जंग होने के चांसेस हैं, जहां तक अमेरिकन इंटेलिजेंस पूरा सोचती है। अमेरिका के पास ये वेपन्स और एमुनेशन नहीं है। अमेरिका का डिफेंस इंडस्ट्री बेस सरेंडर खत्म हो गया, काफी है बड़ा, बट you know पिछले तीस साल से अमेरिका ने सोचा नहीं था कभी बड़ी जंग होगी, तो अमेरिका के पास इंडस्ट्रियल बेस नहीं है। अब अमेरिका क्या सोच रहा है कि इंडिया को मैं अपनी इंडस्ट्रियल फैक्ट्री बना दूं डिफेंस के लिए फटाफट। अब अगर इंडिया को डिफेंस फैक्ट्री बनानी है तो ऑब्वियसली ये टेक्नोलॉजी ट्रांसफर करेंगे, हमें हाईटेक देंगे, तो ये अमेरिका का सेल्फ कोर इंटरेस्ट है।
ठीक है, ठीक है, आप सवाल पूछिए।
सर अ, मेरा आपसे सवाल है, आपने बोला था, कहते हैं इंदिरा गांधी जी ने क्या कहते हैं आंख से आंख मिला के यूएस को बोला था कि आप ऐसे कीजिए, बट जब क्रायोजेनिक इंजन इंडिया में आया था तब भी यूएस ने हमको और यूएस के स्पाइस ने हमको रोका था क्रायोजेनिक इंजन को इंडिया में लाने से। तो तब कहाँ गई थी कांग्रेस पार्टी, तब कहाँ उनका डिप्लोमेसी गई थी जब क्रायो इंजन इंडिया में नहीं आ पाया था?
देखिए,
ठीक है, छोटा सा जवाब।
देखिए, चाहे वो परम टेन थाउजेंड कंप्यूटर रहा हो, चाहे क्रायोजेनिक इंजन रहा हो, और चाहे पोखरण परीक्षण के बाद तमाम तरह के न्यूक्लियर के वेपन्स और न्यूक्लियर पावर के लिए जो इक्विपमेंट चाहिए उसके ऊपर प्रतिबंध रहे हों, कांग्रेस पार्टी ने हमेशा से लड़ाई लड़के उन लड़ाइयों को जीता है। आज हमारे पास क्रायोजेनिक इंजन भी है, मौसम को पहचानने के लिए एनसो इंडेक्स को पढ़ने के लिए परम टेन थाउजेंड भी है, कंप्यूटर टेक्नोलॉजी भी यूएस से आई। लेकिन मैं फिर कहूंगा कि हमारा रशिया यूएस से अच्छा दोस्त हमेशा रहा, वो हमारे हाथ से निकल गया। ये सरकार का बहुत बड़ा फेलियर है।
ठीक है, इस पर मैं जवाब लूंगी आपसे, लेकिन पहला प्रश्न कुछ।
मैम मेरा कांग्रेस से सर से क्वेश्चन है।
हाँ,
उन्होंने बोला कि पीएम एटलीस्ट कुछ भी बोलेंगे, कुछ भी बोल सकते हैं, बट वो राहुल गांधी की तरह वहां जाके देश की बेइज्जती तो नहीं करेंगे, एटलीस्ट डेमोक्रेसी पर सवाल नहीं उठाएंगे।
देखिए, नहीं नहीं, मैं उत्तर देता हूं।
एक बात बताइए।
कांग्रेस से सवाल पूछा। देखिए, बहुत, हाँ, बहुत बड़ा एक नेटवर्क है जो राहुल गांधी को बदनाम करने में हजारों करोड़ रुपया खर्च कर।
और सीधा प्रश्न है लोकतंत्र पर, ये ये भी उसका हिस्सा है,
मैं नहीं कह रहा ये हिस्सा है, ये इसका पार्ट बन गई है, क्योंकि व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी जो चला रहे हैं ना लोग, और ये पढ़ रहे हैं।
बन गई है।
मैं इनसे अभी पूछता हूं, राहुल गांधी जी ने कौन सी बात ऐसी कही यूएस में जिससे देश की बदनामी हुई, एक बताएं।
सर, कांग्रेस ने बोला था कि हमारे देश में लोगों को स, सही सम्मान नहीं मिलता है और गरीबी इतनी ज़्यादा है, हर चीज़ को लेकर उन्होंने बहुत गलत वे में बोला था, सीधा सीधा लॉ के ऊपर उन्होंने क्वेश्चन किया था।
नहीं, मुझे केवल ये बताइए, गरीबी के आंकड़े, गरीबी के आंकड़े हिंदुस्तान की वेबसाइट पे नहीं? नहीं नहीं, मैं कह रहा हूं, क्या वेबसाइट पर हिंदुस्तान के नहीं है? क्या नीति आयोग की वेबसाइट पर नहीं है? ये व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी का कमाल है। ब्रेन वॉश करो लोगों का।
नहीं, इसीलिए आपको बुलाया। लोकतंत्र पर राहुल गांधी ने क्या कहा था कैम्ब्रिज में?
मैं फिर कहूंगा लोकतंत्र के ऊपर, मैं फिर कहूंगा लोक, अरे भाई ये एक बात बताइए, लोकतंत्र पर अत्याचार हो रहा है या मुसलमानों पर नहीं हो रहा है?
नहीं, मुसलमानों पे अत्याचार हो रहा है उसी तरह जो अस्सी के दशकों में दलित पे होता था।
आप जम्मू कश्मीर में 50 सांसदों को यूएस के लेकर आते हैं, क्या दिखाने के लिए लेकर आए थे भाई? क्या अत्याचार हो रहे हैं वो एनसीआरबी के आंकड़ों में नहीं दिख रहा है? मॉब लिंचिंग की न्यूज क्या अमेरिका में नहीं पढ़ी जा रही? अरुण जेटली साहब का स्टेटमेंट शायद इस बच्ची ने, छोटी बहन ने नहीं पढ़ा होगा। उन्होंने स्वयं कहा कि आज देश क्या और विदेश क्या। और मोदी जी ने जितने स्टेटमेंट देश को बदनाम करने के लिए दिए, क्या उतने किसी ने दिए?
ठीक है, छोटा सा जवाब इसका।
मोदी जी तो कहते हैं कि 2014 से पहले आपका जन्म शायद 2014 से पहले का होगा।
भाई आप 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 परसेप्शन को बदल अपने तर्कों से नहीं बदल सकते।
आपको शर्म आती है कि आप हिंदुस्तान में जन्म हुआ आपका?
आप एक मिनट सुनिए आलोक जी, सुनिए, मैं आपको बताऊं, जो परसेप्शन हम लोग नहीं बना रहे हैं, राहुल गांधी खुद टीवी में बयान दे रहे हैं, बैठ के बयान दे रहे हैं इंटरव्यू में कि इस देश में अल्पसंख्यकों पर अत्याचार हो रहा है, मुसलमानों पर अत्याचार हो रहा है, उसी तरह से जिस तरह से दलितों पर अत्याचार होता था अस्सी के दशकों में।
ये मोदी जी का स्टेटमेंट।
तो किस पे सवाल उठा रहे हैं? अस्सी के दशक में तो हम नहीं थे, आज की तारीख में अल्पसंख्यकों पर अत्याचार हो रहा है, ये जाके आप विदेश की धरती पे बोलेंगे तो आप देश की मानमर्दन कर रहे हैं क्या कर रहे हैं?
अरे भाई, जब मॉब
ठीक है, अगला प्रश्न पूछिए।
मैं मेरा कांग्रेस से सवाल है।
लिंचिंग होती है तो फोटोग्राफ का यूएस में वायरल नहीं होते हैं क्या?
पूछिए पूछिए पूछिए, जल्दी जल्दी पूछिए। हाँ,
आपसे सवाल है कि आपने बोला कि प्रधानमंत्री मोदी से सारे देश नाराज है, किस वे पे नाराज है? मैं बताता हूं आपको। अ,
मैंने तो ऐसा नहीं कहा।
आपने बताया कि पड़ोसी देश नाराज है,
सारे देश नाराज है मोदी जी से, मैंने ऐसा स्टेटमेंट नहीं दिया।
ये पड़ोसी मुल्कों की बात कर रहे हैं। हाँ ठीक है,
मैंने विदेश
पड़ोसी मुल्क नाराज है
जल्दी प्रश्न, प्रश्न क्या है पूछे
नीति की बात की।
जी।
पूछे। हाँ,
इन्होंने इंडिया आर्मी की मतलब कि जो आर्मी के हाथ इन्होंने बांध रखे थे, जो अटैक होते थे पाकिस्तान के फायर होते थे, तो इन्होंने कांग्रेसी में फायर नहीं कर सकते थे। अगर पाकिस्तान फायर करता है तो इंडिया व्हाट्सएप पे नहीं सर, बुक में पड़ा है सर।
कहां पढ़ा आपने? व्हाट्सएप पे? अरे पाकिस्तान के दो टुकड़े जिस आर्मी ने कर दिए उसके हाथ बंधे हुए थे।
सर आपने वो मना कर रखा था कि जब तक फर्स्ट टाइम फर्स्ट टाइम पे आप मतलब कि फायर नहीं कर सकते, आप इससे नाराज हैं।
सोच समझ के बोलो बच्चों, हमने मना कर रखा। कहां पढ़ा है, कहां है ये, कहां पढ़ लिया? ये व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी का ही कमाल है जो करोड़ों रुपया
और इंडिया से जो पाकिस्तान में पैसे जाते थे,
एक बार समझिए तो कहाँ पहुंचना चाह रहा है, पहुंचो।
खर्च किया जा रहा है।
हाँ
इंडिया से जो पैसे जाते थे इसलिए, और उसके बाद से जब प्रधानमंत्री मोदी जी ने जब आंख दिखाना चालू किया तो उसके बाद से पाकिस्तान जो है रोडों पे आने लगी, तो इससे नाराज है आप
इंडिया से पैसे जाते
अच्छा ठीक है, अगला प्रश्न जल्दी पूछो।
कांग्रेस वाले।
मेरा आलोक जी से प्रश्न है, मैं पेशे से शिक्षक हूँ, कि जब भी हम कोई अच्छा काम करें तो हमें उसको अप्रिशिएट करना चाहिए और अगर गलत कर रहे हैं तो उसके लिए हमें एडवाइज करना चाहिए। आपने अभी कहा कि इंडिया जनसंख्या में नंबर वन हो गया है, लेकिन आपको शायद ये नहीं मालूम कि इंडिया अभी हाल ही में दूध उत्पादन में नंबर वन हुआ है, अनाज उत्पादन में नंबर वन हुआ है और आपका शुगर में भी वो नंबर वन हुआ है। तो अच्छी चीज़ों को भी हमारे नेता प्रतिपक्ष को उनकी का अच्छे कार्य के लिए।
अच्छा ठीक है, तो शिक्षक का ज्ञान है, इसमें सवाल नहीं है।
मैं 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 छोटा सा मैं छोटा सा कहना चाहूंगा, इंडिया आज अगर नंबर वन हुआ तो वो ग्रीन रेवोल्यूशन की वजह से हुआ, हरित क्रांति की वजह से।
चलिए छोटा सा, छोटा,
हरित क्रांति के तीन फेज आए, पहला गेहूं का, दूसरा चावल का, तीसरा दलहन का, तीनों कांग्रेस लेकर आई। चौथा फेज उन्नीस सौ पिचासी में श्वेत क्रांति आई, जिसमें अमूल आया और दूध के लिए आई, वो भी कांग्रेस लेकर आई, मोदी जी नहीं लेकर आए।
ठीक है, अगला प्रश्न पूछे।
कांग्रेस से ही सवाल है कि पहले जब मनमोहन सिंह कहीं पे भी जाते थे तो उन्हें इतना सम्मान नहीं दिया जाता था, ना कॉन्फ्रेंस में भी उन्हें इतना सम्मान नहीं दिया जाता था, लेकिन अब जब मोदी जी जा रहे हैं तो कांग्रेस के पेट में मरोड़ क्यों मच रही है?
देखिए, मैं समझता हूं कि ये, ये सोशल मीडिया और मीडिया जनित, सोशल मीडिया और मीडिया जनित परसेप्शन है।
ये भी ये भी व्हाट्सएप
इसमें व्हाट्सएप के साथ साथ मैं मीडिया को भी जोड़ रहा हूं। कारण क्या है उसका? बहुत अच्छा कारण है।
बैठ
हमारे देश के प्रधानमंत्री आज तक जो भी गए उनका सबका सम्मान हुआ। अमेरिका के राष्ट्रपति तो छतरी उठाकर हमारे प्रधानमंत्रियों को हवाई जहाज तक छोड़ने गए, लेकिन उसकी मार्केटिंग नहीं की हमने, और ना हमारे पास मार्केटिंग करने वाला मीडिया था। आज मीडिया उनके पास है जो मार्केटिंग करता है।
एक लाइन,
मैं फिर कहूंगा, नौ साल में एक एग्रीमेंट बताइए।
नहीं, नहीं, बोल लेने दो, क्योंकि अगर अंदर झांक लिए होते तो अपनी मार्केटिंग या अपनी छवि खुद बना लिए होते।
एक मिनट, अरे मैम सुनिए, सुनिए ना मैम, सुनिए ना मैम, प्रॉब्लम नहीं है ना,
आलोक जी, आपके साथ यही प्रॉब्लम है। कांग्रेस पार्टी को अपनी लड़ाई खुद लड़नी होगी,
कांग्रेस पार्टी को खुद लड़नी होगी।
हर, हर किसी को अपनी लड़नी होगी।
अरे मैम सुनिए ना, खुद नहीं, मैं वही कह रहा हूं, लेकिन मीडिया को हम लोकतंत्र का चौथा हिस्सा कहते हैं, इसको भूल जाते हैं फिर अब कि मीडिया अब लोकतंत्र का चौथा हिस्सा नहीं है।
हाँ हाँ, अरे मनमोहन सिंह जब थे, हाँ बिल्कुल, और वो स्तंभ खड़ा है, आपके लिए झुकेगा नहीं, आपके लिए झुकेगा नहीं, याद रखिएगा।
कांग्रेस को, विपक्ष को अपनी लड़ाई खुद लड़नी होगी, ये मीडिया कह रहा है।
अरे ये सारे बच्चे जो आ रहे हैं उन सबको आप व्हाट्सएप कह रहे हैं। मीडिया को लेकर प्रश्न, कभी कांग्रेस पर भी प्रश्न उठाइए कि आखिर मनमोहन सिंह को लेकर क्या आपकी पार्टी के अंदर ही उनके कद को ऊंचा नहीं होने दिया गया?
मैंने, मैंने फिर कहा मैम, मैं बताता हूं, मैं छोटा सा उत्तर, छोटा सा उत्तर दे, मैं छोटा सा, मैं छोटा सा उत्तर दे देता हूं।
मनमोहन सिंह को क्या डरा कर रखा आप लोगों ने? दिग्विजय सिंह का एक बयान सुनाती हूँ, पार के दो सेंटेंस होने चाहिए।
अरे मैम,
क्या बात करते हैं सर आप?
मैं एक छोटा सा,
मनमोहन सिंह को बतौर प्रधानमंत्री क्या छवि के उनके साथ कॉम्प्रोमाइज आपकी खुद की पार्टी ने नहीं किया?
उसका एक उदाहरण।
क्या बात करते हैं आलोक जी आप?
देखिए मुझे लगता है मैं जो कह रहा था वो अंजना जी ने प्रूव कर दिया, अंजना जी ने प्रूव कर दिया कि ये किस तरफ है।
कुछ, कुछ सवालों पर आएंगे हो जाए। नहीं नहीं, बिल्कुल दिग्विजय सिंह साहब ने कहा है, दिग्विजय सिंह कहीं नहीं प्रूव किया।
मैं फिर कह रहा हूं, मैं जो कह रहा था वो सच प्रूव हुआ।
सवाल बता रही हूं, आईना दिखा रही हूं, आईना दिखा रही हूं, आईना दिखा रही हूं आलोक जी।
अब मैं एक छोटा सा उत्तर देता हूं। मैं, मैं।
सर मेरे को आपसे एक रिकमेंडेशन चाहिए। यहाँ जितने भी लोग आ रहे हैं वो अपना पॉइंट ऑफ व्यू, अपने पर्सपेक्टिव बता रहे हैं, आप सब उनको व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी वाले बता दे रहे हैं, तो आप हमें सोर्स बता दीजिए कहाँ से पढ़ के आए जिससे हम आपको व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी वाले ना लगे। हमारा पॉइंट ऑफ व्यू आपके लिए हमेशा व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी वाला है, आपके में बात करें तो हम व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी वाले नहीं हैं। अगर अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखें तो हम व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी। तो सोर्सेज बता दीजिए कहाँ से पढ़े हम।
देखिए देखिए मूल सवाल जब पूछे गए, ग्रीन रेवोल्यूशन पे पूछा गया, मैंने उसका सीधा उत्तर दिया कि मोदी साहब का हरित क्रांति में, श्वेत क्रांति में, किसी में पिंक रेवोल्यूशन में, किसी में कोई कंट्रीब्यूशन नहीं। लेकिन परसेप्शन ऐसा है कि देश के अंदर अनाज के भंडार मोदी जी ने भर दिए।
बीजेपी से भी सवाल पूछने वाला कोई हो तो आइएगा।
इसलिए कहा जाता है कि एनसीईआरटी किताबें पढ़ा करो, पता चलेगा हिंदुस्तान का इतिहास क्या है। 2014 के बाद हिंदुस्तान नहीं बना है, 2014 से पहले भी हिंदुस्तान था।
आया है सर हमारा एनसीईआरटी पढ़ के ही आए हैं सर हम,
हमारे माताजी पिताजी ने, हमारे दादाजी ने
वो कह रही है एनसीईआरटी पढ़ के ही।
एनसीईआरटी पढ़ के ही हमारा ये पर्सपेक्टिव आया है
एनसीईआरटी में ग्रीन रेवोल्यूशन, हरित क्रांति के चैप्टर पढ़ना, मोदी जी के मोदी जी के पूर्वजों का नाम भी नहीं मिलेगा कहीं पर।
सर। एनसीईआरटी में हमने सब पढ़ा है, लेकिन इंडियन पर्सपेक्टिव है ही नहीं। अगर आप एनसीईआरटी की बात करें तो आप पूरा ओवरव्यू देखिए ना, एनसीईआरटी में इंडियन पर्सपेक्टिव से कहाँ तक कितनी हिस्ट्री लिखी गई है।
चलिए ठीक है, अगला प्रश्न, अगला प्रश्न।
मेरा बीजेपी सर क्वेश्चन है कि ये नोटबंदी नोटबंदी दो हज़ार जो हुए हैं अभी, वो क्या सही है और क्यों है सही?
माइक में पकड़िए। हाँ जी।
देखिए, ये बिल्कुल सही है। ये निर्णय आरबीआई के द्वारा लिया गया था और ये निर्णय 2018 में ही लिया गया था कि 2000 के नोटों को चरणबद्ध तरीके से हम विड्रॉ करेंगे। इसलिए उसके, उसी के कारण से ये 30 सितंबर तक सबको टाइम दिया गया है और ये इसलिए दिया।
नहीं, ये 2018 में क्या निर्णय जनता को पता था?
अरे एक मिनट, अरे भैया, आरबीआई एडमिनिस्ट्रेटिव निर्णय है, आरबीआई का एडमिनिस्ट्रेटिव निर्णय है।
किसने लिया निर्णय? बहुत बड़ा सवाल है अंजना जी तो। नहीं नहीं, क्या मीडिया के, हिंदुस्तान के मीडिया को पता था?
आज इस पे आरबीआई के गवर्नर का बयान आ गया, इनके चिल्लाने से कुछ नहीं होगा।
क्या आप लोगों को पता था कि 2018 में के 2023 में 2000 के नोट बंद हो जाएँगे?
अच्छा एक मिनट, 2000 के नोट अगर हट रहे हैं तो उस पर कांग्रेस को क्या परेशानी है भाई, पूछ लीजिए।
आप में से किसी को पता था? भाई इनसे पूछिए ना, 200 लोग हैं यहां पर, किसी को पता था?
2000 के नोट हटने से परेशानी क्या है आपको, क्या परेशानी है
अरे भाई परेशानी को छोड़िए, मुझे परेशानी इस बात की आप लोग झूठ बोलते हैं।
इसमें, झूठ क्या है भाई?
नोटबंदी को आप लोग अब भूल ही गए हैं।
नहीं नहीं, बताइए ना,
नोटबंदी,
एक वक्त पर जिस पर आपने
2018 में किसी को भी
अंजना
सबसे ज्यादा
पता था?
जी, अंजना जी, आज अभी भी पीठ थपथपाते हैं हम, हम अभी भी पीठ थपथपाते हैं नोटबंदी।
पीठ थपथपाई, एक सेकेंड, जिस पर सबसे ज्यादा पीठ अपनी थपथपाई, कहाँ नाम लिखते हैं? अब तो नोटबंदी पे एकदम सन्नाटा है, शून्य बटा सन्नाटा।
क्या बात कर रही हैं आप? आप ये सोचिए, इस देश की, इस देश की डिजिटल अर्थव्यवस्था बदल गई नोटबंदी के बाद। साढ़े चार करोड़ का टैक्स बेस आज बढ़ के दस करोड़ का हो गया। आज डिजिटल ट्रांजैक्शन नोटबंदी के कारण गांव-गांव में हो रहा है। आज आपके गांव में जाके फुचका खाऊंगा ना, वहां पे भी गूगल पे करके पे, पे कर दूंगा। ये है नोटबंदी की ताकत।
नोटबंदी नहीं होती, नोटबंदी नहीं होती नहीं तो क्या नोटबंदी,
और ये लोग कहते थे, ये लोग ने पार्लियामेंट में, इनके अर्थशास्त्री पी चिदम्बरम ने कहा था, पी चिदम्बरम ने पार्लियामेंट
नोटबंदी,
पूरा कर ले,
में कहा,
नोटबंदी अगर नहीं होती,
पूरा कर ले। हाँ
एक मिनट, पी चिदम्बरम ने जब हम गूगल पे और भीम ऐप की बात करते थे तो अर्थशास्त्री पी चिदम्बरम ने कहा था, इस देश की जनता को कैसे सिखाएंगे वाईफाई ऑपरेट करना, और आज हर गांव में वाईफाई पहुंच गया है।
नोटबंदी से पहले क्या डिजिटल ट्रांजैक्शन नहीं थे क्या? गजब है भाई।
ये है हमारी ताकत, ये है उभरता भारत जो बर्दाश्त नहीं होता है।
मैं उत्तर देता हूं, छोटा सा उत्तर देता हूं।
ठीक है, आप दोनों सेकंड, आलोक जी,
देखिए, जिस समय कंप्यूटर आया तो बीजेपी सड़कों पर खड़ी थी, कंप्यूटर क्यों आ गया, इससे बेरोजगारी आएगी। आज वही सूचना क्रांति और कंप्यूटर माननीय राजीव गांधी जी का लाया हुआ, उस पर पीठ थपथपा रहे हैं। क्या नोटबंदी का केवल कारण यह था कि डिजिटल इकोनॉमी करना है? काला धन आएगा, पीला आएगा, सफेद आएगा, कांग्रेस का आएगा, उसका आएगा, फलाने का आएगा, किसका धन आया बताइए?
आया ना, आया ना, आया तो तभी ना दर्द हो रहा है आपको,
कौन कौन जेल में बताइए, एक आदमी बताइए मुझे, बताइए ना मुझे।
घनश्याम
आया तो दर्द इसलिए ना हो रहा है।
अरे बताइए ना, अरे बताइए ना भाई, अरे बताइए ना कितना काला धन आया बताइए जरा।
ढाई सौ से ऊपर शेल कंपनियां बंद की, इतने पैसे, अरे डेढ़ लाख करोड़ से ऊपर की सीजर हुई है, क्या बात कर रहे हैं आप?
डेढ़ सौ, डेढ़ सौ लोग वहां पर लाइन में खड़े खड़े मर गए।
डेढ़ लाख करोड़ की से ऊपर की सीजर हुई है, इसीलिए दर्द हो रहा है इनको।
पचास, पचास, अरे भाई किसकी सीजर हुई है?
अहमदाबाद, अहमदाबाद का वो, अहमदाबाद का वो स्टूडियो और उसमें तेरह हजार करोड़ रुपए के साथ एक व्यक्ति, और वो भाजपा का निकला।
ये बगल में समाजवादी पार्टी जो बैठी हुई है, याद होगा कानपुर में किसके नोट पकड़ाए गए थे। अरे यार, परिवार और भ्रष्टाचार छोड़ दीजिए ना तो देश ऐसी सही हो जाएगा।
ज्यादातर लोग भाजपा के निकले। नोटबंदी में सारे गबन भाजपा ने किए।
हाँ एकदम।
पीएम केयर फंड का हिसाब नहीं देते हैं, दूसरों पर आरोप
ठीक है, घनश्याम जी, घनश्याम
यहाँ पर यहाँ पर आपके सामने आप सब पढ़े लिखे हैं, आपके सामने इन्होंने बोला कि नोटबंदी का निर्णय आरबीआई ने लिया था।
लगाते हैं।
हाथ खड़ा कीजिए, आपको लगता है कि मोदी जी ने लिया था? टीवी पे आके किसने बोला था? आरबीआई ने बोला था? आरबीआई के गवर्नर ने बोला था?
ये नोटबंदी 2000 के नोट की बात हो रही भैया, कहां से आप बात कर रहे हैं?
यही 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 चीज, ये चीज, ये एक सेकंड बीच, मैं आपके बीच में नहीं बोला था, मैं आपके बीच में नहीं बोला था।
नोटबंदी पे टीवी पे आके प्रधानमंत्री जी सोलह में बोला था। दोनों बात को आप ये
बीच में नहीं, पूछ
ये ये ये
सुनते नहीं है ठीक अरे
में नहीं, बीच में
ये जो ये जो बात है,
सुन नहीं रहे ठीक से ना, कोरिलेट ही नहीं कर
पूरा कर,
ये जो बात
पा रहे।
मैं मौका दूं।
है कि आप लोग हाथ खड़ा करने से भी डर रहे हैं, आप सबने आठ वो
ये डरे हुए ये लोग।
हाँ सब डरे हुए।
हाथ खड़ा क्यों क्यों नहीं डरे?
<laughs>
अरे भाई, जब मैंने मैंने मुझे अपनी बात कहने दीजिए।
हाँ,
आप सब लोगों ने मोदी जी का भाषण सुना था, आपने ये भी सुना होगा कि अगर 50 दिन का समय दीजिए, कुछ गड़बड़ हुई तो जिस चौराहे पे कहिएगा, सुना था कि नहीं सुना था? आज हाथ खड़ा करने से डर रहे हैं। आरबीआई का उस समय गवर्नर कौन था? क्या किसी आरबीआई गवर्नर ने आज तक कहा है कि नोटबंदी का, का निर्णय मैंने लिया था? नहीं कहा।
अरे ये गड़बड़ा गए,
तो इसलिए झूठ में फंसे। यहां पे किसी ने बोला कि 2014 से, एक सेकंड, दो,
गड़बड़ा गए ये, क्या करेंगे?
बीच में नहीं, बीच में नहीं।
2014 से पहले बहुत गरीबी थी। क्या आप जानते हैं देश के जो 26 करोड़ परिवार हैं उसमें 16 करोड़ परिवार औसतन प्रति माह केवल 16, 17, 18 हजार रुपए कमाते हैं। और आज सिलेंडर हजार रुपए इन लोगों की देन है, पेट्रोल 100 रुपए इन लोगों की देन है, किराए में 5,000 चले जाते हैं, स्कूल की फीस में 1000 रुपए चले जाते हैं, दवाई में दो हजार, दो हजार चले जाते हैं। जब आप बिल जोड़िएगा, ये जो लोग सड़क पे आपको ठेला पे दिखाई देते हैं, इनके घर का औसत खर्चा है 24-25 हजार रुपए। 16 करोड़ परिवार, औसत खर्चा, खर्चा 24-25 हजार रुपए और आय क्या है 20,000 रुपए। इसके बारे में बोलेंगे ये लोग? इन्होंने गरीबी मिटाई है।
महंगाई कहाँ है लोग, ये सब तो देशभक्ति टैक्स लेते हैं आप लोग, हैं?
ये नोटबंदी, ये नोटबंदी है।
ऐसा है अंजना जी, एक छोटा सा उदाहरण देता हूं। ये जो कह रहे हैं कि इतना इतना हो गया, अखिलेश यादव 2017 में जब चुनाव लड़े थे तो उन्होंने इलेक्शन कमीशन में दिखाया था कि उनकी वार्षिक आय है लगभग 40-45 लाख रुपया। अभी जब 22 में चुनाव लड़े अखिलेश यादव तो उन्होंने दिखाया अपने इलेक्शन कमीशन के एफिडेविट में कि उनकी वार्षिक आय बढ़ के हो गई है पंचानवे लाख रुपया। बयालीस से पंचानवे होगा तो देश में महंगाई भी नहीं बढ़ेगी, आपकी इनकम बढ़ गई है। पर कैपिटा इनकम जब एक लाख अंठानवे हजार रुपया होती है तो लोगों की इनकम बढ़ी।
अखिलेश यादव की कमाई बढ़ गई है इसलिए सिलेंडर की कीमत बढ़ गई है।
भाई एक मिनट, सिलेंडर की कीमत हमारे सिलेंडर की कीमत हमारे शासन में कम है।
वाह,
मैं कह रहा हूं हर लोगों की देश में इनकम बढ़ी है, पर कैपिटा इनकम बढ़ी है, तो उसी तरह से एक्सपेंडिचर भी बढ़ेगा, जिसको ये इकोनॉमिक्स का।
आप जानते हैं जिस हम, हम अमेरिका,
और दूसरा चीज आप गड़बड़ा गए थे,
अगला सवाल, अगला सवाल लेते
एक वाक्य बोलूंगा,
एक बात आप गड़बड़ा गए थे, नोटबंदी प्रधानमंत्री ने खुद बोला था 2016 में।
पूरा कर ले, जवाब लेना।
मैं जो कह रहा हूं कि आरबीआई ने नहीं लिया था ये निर्णय, वो 2000 के नोटों के बारे में होता है। जब डिस्कशन में बैठे हो तो ध्यान लगा के सुना कीजिए दूसरा क्या बोल रहा है।
एक, एक आखिरी वाक्य बोलूंगा। हम, हम यूएस प्रधानमंत्री के यूएस विजिट के बारे में बात कर रहे हैं। क्या आप जानते हैं कि जो बाइडन जो वहां के राष्ट्रपति हैं, उनका चुनावी मुद्दा सबसे बड़ा क्या है जिसके आधार पर चुनाव लड़ने जा रहे हैं? उनका चुनावी मुद्दा है मैंने इस देश में सब सर्वाधिक रोजगार दिया। भारतीय जनता पार्टी का क्या मुद्दा है? 45 साल में रिकॉर्ड, रिकॉर्ड, रिकॉर्ड तोड़ बेरोजगारी।
आप अपने साथियों को देखते होंगे, आप जाइए जॉब की स्थिति देखिए। अग्निवीर जैसे कार्यक्रम जो लाए गए, जिसने आर्मी की डिफेंस की, मैं उसी बैकग्राउंड से आता हूं, जिसकी रीढ़ तोड़ दी उन्होंने।
ठीक है,
क्यों? क्योंकि पकोड़े तलने के अलावा ये युवा को कुछ दे ही नहीं सकते।
मेरा सवाल अजय जी से है। जब नमस्ते ट्रंप का कार्यक्रम होने वाला था तब ट्रंप जिस रास्ते से जाने वाले थे तो उसके आए दाएं जो भी झोपड़पट्टी थी उसको तोड़ दिया गया या तो घेर दिया गया। तो मेरा सवाल आपसे ये है कि ये बात किसी से छिपा नहीं है कि मोदी सरकार एडवर्टीजमेंट पे कितना खर्च करती है, तो क्या वो एडवर्टीजमेंट का पैसा हम उन घरों को बनाने में नहीं कर सकते?
देखिए, सबसे पहली बात कि जब भी कोई राष्ट्राध्यक्ष हमारे यहाँ आते हैं तो उनका एक सिक्योरिटी का प्रोटोकॉल होता है जिसको आप अनदेखा नहीं कर सकते। वो जिस रास्ते से जाएंगे उसको सैनिटाइज करना, उनकी सिक्योरिटी, उनकी पूरी सुरक्षा की जिम्मेदारी देश की होती है, उस प्रदेश की होती है, और उनकी सुरक्षा के साथ कोई खिलवाड़ नहीं किया जा सकता है। तो सिक्योरिटी के हिसाब से जो भी कंसर्न होंगे, जिस मकान को भी हटाया गया होगा उसको कॉम्पनसेशन भी मिला होगा, ऐसा नहीं होता है, लेकिन हमको सैनिटाइज करना जरूरी है।
छोटा सा जल्दी से।
जी, मेरा अजय जी सवाल है कि जैसे आप बोलते हैं कि विदेशों में मोदी जी की लोकप्रियता बढ़ रही है, बिल्कुल उस चीज पे काम हो रहा है, रशिया से आप ऑयल परचेज करें सैंक्शंस के बाद भी, पर कर्नाटक में आपकी सरकार चली गई, साउथ में आप लोग साफ हो गए, हिमाचल में आपकी सरकार चली गई, पंजाब में चली गई, जो देश में आपकी लोकप्रियता कम हो रही है उसके ऊपर मतलब आप कब समीक्षा करने जा रहे हैं?
देखिए, सबसे बड़ी बात कि अगर आप कहेंगे कि कर्नाटक में सरकार चली गई तो उसका जवाब यह है कि चार महीने पहले गुजरात में थम्पिंग मेजोरिटी से सरकार बनी। अगर आप कहेंगे कर्नाटक हिमाचल में सरकार चली गई तो उसका यह जवाब है कि पिछले साल उत्तर प्रदेश में अकेले दोबारा चुन के योगी जी आए। तो ये मानते हैं हम, कर्नाटका में जनता ने हमें स्वीकार नहीं किया, जनादेश को हम सर झुका के स्वीकार करते हैं, हम कोई ईवीएम पे दोष नहीं लगाते हैं, ठीक है ना कि ईवीएम नहीं चला। और उम्मीद करता हूं कि ईवीएम ठीक चलते रहेगा आगे। लोकतंत्र में जनता महान होती है, आपने काम नहीं किया, आप अपेक्षाओं पे खड़ा नहीं उतरे, जनता आपको नहीं चुनेगी, ये मान के चलिए।
छोटा सा
बपौती नहीं है लोकतंत्र किसी एक परिवार की जो कोई पहले देश सोचता था। हम आज
देखिए, मैं केवल
ठीक है, छोटा सा जवाब, छोटा सा जवाब।
उसी तरह से मानते हैं।
उस परिवार ने शहादत दी है, उस परिवार के शरीर के लोगों के चिथड़े उड़ गए हैं।
किस परिवार में? मैंने इनके बारे में कहां बोला था?
वापस आता हूं आपके यहां से, आपके यहां से चूहिया नहीं मरी है। मुद्दे पर आता हूं। आप लोगों ने सबने देखा होगा, पूरे देश ने देखा, G twenty, G twenty, G twenty.
अब उसमें भी दिक्कत
सुनने में आया है कि लगभग बीस हजार करोड़ का एडवर्टीजमेंट का खर्चा हुआ है। भारत को क्या दो चीजें मिली हैं, आप में से कोई बता सकता जी ट्वेंटी की बैठकों से? बताइए, आप लोगों में से किसी को दो को पता हो। बीस हजार करोड़ का एडवर्टीजमेंट है,
बच्ची पीछे से टूरिज्म कह रही है, पर्यटन, जैसा कॉमनवेल्थ से हुआ था जो आपने कराया।
बीस हजार करोड़, बीस हजार करोड़ रुपया खर्च करके टूरिज्म मिला हमें जी ट्वेंटी से।
नहीं, नहीं, कॉमनवेल्थ से घोटाले मिले थे, जी ट्वेंटी से देश का सम्मान बढ़ा है,
ये वापस आता हूं। अरे सुनिए भाई, मैं फिर
बोलने दीजिए
अंतर बस इतना है।
कहूंगा, वापस
उनको, पूरा करने दीजिए।
अरे कितना बोलेंगे, फालतू बोले जा रहे हैं, कितना बोलने दें।
आता हूं मैं। अरे सुनिए ना भाई, मैं फिर कह रहा हूं कि एडवर्टीजमेंट, एडवर्टीजमेंट की फोटो जीवी, फोटो जीवी सरकार है।
जी ट्वेंटी से देश का सम्मान नहीं बढ़ा, हर प्रदेश की सांस्कृतिक विरासत बाहर निकल के नहीं आई।
फोटो जीवी एडवर्टीजमेंट की सरकार है, इसके आगे कुछ नहीं। मैंने कहा नौ साल में यूएस के साथ एक एग्रीमेंट ऐसा हुआ हो जो न्यूक्लियर डील वन टू थ्री के बराबर
यही विलाप करते करते खत्म हो जाएगा मामला।
ठीक है, उनका स्पेसिफिक सवाल है, स्पेसिफिक जवाब दीजिए।
हो या उससे नीचे हो, मुझे एक बता दीजिए।
भाई स्पेसिफिक सब भारत को बिल्कुल मिला, भारत ही नहीं भारत के हर प्रदेश को मिला।
भारत को क्या मिलेगा?
हमारे हर प्रदेश की सांस्कृतिक पहचान पूरे विश्व में जा रही है। पूरे वर्ल्ड के डेलीगेट्स आ रहे हैं, हर घूम घूम के प्रदेश में इसलिए करवाया जा रहा है ताकि उस प्रदेश में जाके उस प्र...
अरे रोटेशन से प्रेसिडेंटशिप मिली हमें, किसी सरकार ने इतना पैसा अपने देश में एडवर्टीजमेंट पे खर्च नहीं किया।
एक मिनट, उस प्रदेश की जाके महत्वता को जाने और अपने देश में बताएं। एक ए रे भैया क्यों बीच में बोल रहे हैं?
पेट्रोल पंप पे भी जी ट्वेंटी लगा दिया भाई, पेट्रोल सस्ता करवा दो भाई, वो बीस हजार करोड़ से गैस का सिलेंडर सस्ता करवा देते, महिलाओं को सस्ता मिल जाता।
अरे तो लगा दिया तो क्या करेंगे? भारत की महत्वता विश्व को पता चले इसलिए भी इनको पेट में दर्द होगा तो उसका हम लोग क्या करें?
लेकिन मोदी जी का फोटो होना चाहिए सब जगह, फोटो के बगैर बात नहीं होनी चाहिए।
भारत की महत्वता अगर विश्व को पता चले, भारत का कैस्केडिंग होगा विश्व में, तो उससे कांग्रेस पार्टी को दिक्कत है।
दस दस कैमरे लेके जो आदमी मंदिर में घुसता हो, बीस बीस कैमरे लेके अपनी मां का आशीर्वाद लेने जाता हो, सोचिए जरा वो कितना फोटो जीवी होगा।
आप एक काम कीजिए, <laughs> ये देखिए इनका समस्या ये है, कुंठा, कुंठा का कोई इलाज नहीं है, कुंठा का कोई इलाज नहीं है।
कुंठा नहीं है, देश का भट्टा बैठा दिया। सवाल पूछेंगे, पुलवामा का आज तक नहीं पता चला क्यों हुआ।
अभी अभी इनके एक नेता ने कल मोदी जी के बाप को बुला लिया था, देखिए कैसे कैसे लैंग्वेज है।
नहीं नहीं, हमने कहा बीस कैमरे लेकर माता जी का आशीर्वाद लेने, इसमें क्या लैंग्वेज है?
और आज बोलते हैं कि पिताजी के घूमने जाते हैं तो कैमरा लेके जाते हैं। इसको क्या कहेंगे? किसी के माता पिता को आप बोल रहे हैं, ये कुंठा के अलावा क्या है?
क्या लैंग्वेज है इसमें? बिल्कुल ठीक बात है, कुंठा नहीं है।
चलिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अमेरिकी दौरे पर जा रहे हैं। यहां पर आपने सुन लिया है कि कैसे सियासी लड़ाई घर वाली चलती रहेगी, लेकिन इस दौरे पर पूरे विश्व की नजर बनी रहेगी। आप सभी का बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए। हल्ला बोल में इतना ही। देश दुनिया की बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए आज तक।